जय हिंद एवरीवन। तो इंग्लिश के writing section में आपके दो सवाल आने हैं, एक Formal letter और एक analytical paragraph. यानी आपको इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है, ना ही इनफॉर्मल लेटर, ना ही जिस प्रकार से आप हिंदी वाले पे लेखन पार्ट में बहुत सारे टॉपिक पढ़ रहे थे वैसा आपको कुछ भी नहीं करना है। केवल आपको दो टॉपिक तैयार करने हैं और 10 नंबर आपके कंफर्म हो जाएंगे। इस वीडियो में आपको कंप्लीटली मैं दोनों टॉपिक पढ़ाने वाला हूं, एग्जाम्पल्स भी आपको दिखाने वाला हूं, साथ ही साथ ये बताने वाला हूं कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपका एक भी नंबर writing section से ना कट सके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहला टॉपिक है हमारा Formal letter. Formal letter आपको पता ही है कि किसको लिखा जाता है। जैसे मान लीजिए आपको एडिटर को लेटर लिखना है, या फिर आपको किसी इंस्टीट्यूट को लेटर लिखना है, या फिर आपको कोई कंप्लेन करना है, या फिर कोई इंक्वायरी करनी है, तो वहां पर आपके लेटर्स जो लिखे जाते हैं जिनको आप नहीं जानते हैं, फॉर्मली जिनसे आप बात करते हैं उन्हें Formal letter लिखते हैं हम। तो Formal letter आपको जो इस साल पूछा जाएगा वो चार टाइप का पूछा जा सकता है: complain letter, inquiry letters, placing order letter और लेटर टू द एडिटर। ये लेटर टू द एडिटर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे ही ज्यादा सवाल आपको पूछते हुए देखा गया है। मैं चारों के एग्जांपल्स आपको समझाऊंगा और फॉर्मेट आपको याद करवा दूंगा जिस फॉर्मेट में आपको लिखना है। लेटर लिखते वक्त किन बातों का ध्यान रखना एक बार पढ़ लेते हैं। Keep it short and to be the point, बिल्कुल सही बात है, ताकि लेटर पढ़ने वाले को यह पता चले कि भाई आप कहना क्या चाहते हैं। फोकस ऑन योर नीड्स, जो भी आपकी डिमांड है उस पर आप ज्यादा फोकस करेंगे। Use polite words even in the letter to the complaint. आप कंप्लेन करते हुए भी अगर लेटर लिख रहे हैं तब भी आप पोलाइट वर्ड्स का यूज करेंगे ताकि जो कंप्लेंट को पढ़ रहा है वो आपको पॉजिटिवली रेस्पॉन्स करे। Use simple and appropriate language, re read and re revise it, check spelling and grammar. ये मैं बार बार अब कहूंगा आपसे कि इंग्लिश के पेपर में आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, ग्रामेटिकल मिस्टेक भी नहीं करनी है, क्योंकि इस बार के जो आपका मार्किंग स्कीम है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि हर क्वेश्चन में लगभग आधे से एक नंबर आपके स्पेलिंग मिस्टेक और ग्रामेटिकल मिस्टेक पर कटने वाले हैं, तो उसका विशेष ध्यान रखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं कि इसका फॉर्मेट क्या होने वाला है और इसी फॉर्मेट में आपको एग्जाम में भी लिखना है, इससे कोई भी चेंज नहीं करना। ध्यान सुनिए, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, सेंडर्स एड्रेस, यानी जो भेज रहा है, यानी जो लेटर लिख रहा है उसका एड्रेस लिखेंगे। यानी पहला हो गया सेंडर्स एड्रेस, एक लाइन का गैप छोड़ेंगे, ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। सेंडर एड्रेस लिख दिया तुमने, उसके बाद एक लाइन का गैप छोड़ देना, उसके बाद डेट लिखना। डेट का फॉर्मेट समझ लो, देखो ट्वेंटी जनवरी टू जीरो जीरो एक्स इस तरीके से लिख दिया। मैं एक बार यहां पर आपको दिखाऊंगा, ये देखिए ये cbse के आंसर सीट का आंसर ये है। अब यहां पर डेट मुझे लिखना नहीं है इस तरीके से कि मैं डेट लिख दे रहा हूं ऐसे, ऐसा डेट कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है। आपको डायरेक्टली लिखना है क्योंकि ये वाला जो आपको पेज दिख रहा है ये cbse की आंसर कॉपी जो सैंपल पेपर है वो रिलीज करता है उसकी आंसर कॉपी है। तो cbse जो मार्किंग स्कीम भेजता है टीचर्स को कॉपी चेक करने के लिए वो भी सेम इसी फॉर्मेट में भेजेगा, तो आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। अब एक चीज आप सोच रहे हो कि भैया ये हमें पीडीएफ मिल जाएगी क्या? हाँ, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। रैंकर्स बोर्ड्स के टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहां से ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए और जाकर प्रिपेयर करिए अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की। इंग्लिश की बहुत सारी चीजें हमने अवेलेबल करा रखी है। अब समझ में आया क्या क्या हो गया, सेंडर्स एड्रेस, डेट हो गया, उसके बाद रिसीवर्स एड्रेस, जो जो आपके लेटर को रिसीव कर रहा है उसका एड्रेस। इसके बाद भी एक लाइन छोड़ेंगे, उसके बाद एक लाइन छोड़ के सब्जेक्ट। चौथा पॉइंट क्या है आपके पास, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट आपको ध्यान रखना है कि बहुत बहुत कम शब्दों में, चार या पांच शब्दों में आपको सब्जेक्ट लिखना होता है। फिर उसके बाद सैल्यूटेशन आप करते हैं, सर लिखते हैं। उसके बाद बॉडी ऑफ द लेटर आप लिखना शुरू करते हैं। Body of the letter, sir यहां लिखा, कॉमा लगाया और थोड़ी सी यहां जगह छोड़ के लिखना शुरू कर देंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। इसको आपको दो, दो तीन पार्ट में लिखना है, जैसे पैराग्राफ करके भी लिख सकते हैं। प्रॉब्लम सबसे पहले लिखेंगे, फिर उसके इफेक्ट्स लिखेंगे, उससे क्या-क्या आपको परेशानी आ रही है और आप क्या प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहते हैं। लास्ट पैराग्राफ में आपका ये होना चाहिए, क्या डिमांड कर रहे हैं, ये आपको बॉडी ऑफ द लेटर लिखते वक्त ध्यान रखना है। फिर लास्ट में आपको कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज लिखना है, योर्स ट्रूली, योर्स फेथफुली, आपको योर्स ट्रूली लिख के अपना नाम लिखना है, सिग्नेचर कर देना है, डिजिग्नेशन लिखना है, डिजिग्नेशन लिखना है, लिख दीजिए। अब एक चीज ध्यान रखेंगे, कई सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि भैया योर्स में क्या हम एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे? नहीं, आपको योर्स ऐसे लिखना है, ये है योर्स, ठीक है, कोई एपोस्ट्रोफी का आपको यूज नहीं करना है। तो आपको समझ में आया? एक बार मैं फिर से रिवाइज कर दे रहा हूं। पहला आपको लिखना है सेंडर्स एड्रेस, ध्यान से समझ लीजिए, सेंडर्स, सेंडर्स एड्रेस। दूसरा हो गया आपका डेट, तीसरा हो गया रिसीवर्स एड्रेस, चौथा हो गया आपका <clears throat> सब्जेक्ट, पांचवा हो गया सैल्यूटेशन, छठवां हो गया आपका बॉडी ऑफ द लेटर, सातवां हो गया कंक्लूजन या क्लोजिंग, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज या कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग, क्लोजिंग, ठीक है, योर्स ट्रूली, योर्स फेथफुली, ये लिखकर आप सात पॉइंट में आप अपना कंप्लीट Formal letter लिख सकते हैं। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है। कहां पर गैप छोड़ना है, यहां पर एक लाइन का गैप छोड़ दिया, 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 और सर लिखने के बाद गैप न छोड़कर सीधा थोड़ा सा इधर बढ़ा के पैरा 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 करके तीन पैरा में आप अपना लेटर कंप्लीट कर देंगे। फॉर्मेट समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़िए। अब नंबर आपको किस किस प्रकार मिलता है समझ लीजिए। ये आपके cbse के सैंपल पेपर का सॉल्यूशन है। फॉर्मेट पर आपको एक नंबर मिलेगा, सबसे पहली चीज। उसके बाद full credit it all aspect included, partial credit half marks if one two aspects are missing. अगर आपको पूरा पूरा आपने फॉर्मेट सही तरीके से लिखा हुआ है तो आपको एक नंबर मिलेगा, अगर कुछ गड़बड़ किया है तो आधा नंबर कट जाएगा। उसके बाद content, no credit if more than two aspects are missing. अगर आपने दो से ज्यादा फॉर्मेट में गलतियां की तो आपको एक नंबर नहीं मिलेगा। अब इसके बाद पढ़िए, कंटेंट पर दो नंबर आपको मिलेंगे। Half mark for each content point area address suggestion importance implication and recommendation. यानी जो बात मैंने कही कि आपको अपने लेटर को तीन पैरा में लिखना है। पहला आपका क्या होगा कि भाई आप इंट्रोड्यूस करोगे उसको, फिर उसके कारण क्या इफेक्ट्स आ रहे हैं वो लिखोगे, फिर आप क्या चाहते हो यानी आप सजेशन क्या दे रहे हो, क्या आपका सॉल्यूशन है वो आप लिखोगे। तो तीन पैरा और तीनों पैरा पे आपको मिलाकर दो नंबर मिलने जा रहे हैं, यानी बॉडी ऑफ द लेटर पे दो नंबर।
ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडियाज, आप जो भी प्रॉपर लिख रहे हो, अपने आइडियाज दे रहे हो, उसका ऑर्गेनाइजेशन किस प्रकार से, उस पर भी आपका एक नंबर है। Effective style, orderly sequenced, paragraphed, structured and formal tone and vocabulary. अब बात मेरी ध्यान से सुनिए, इस पर भी आपका एक नंबर है और एग्जामिनर इसी प्रकार से ही चेक करेगा। आपको बताया जाता है कि फॉर्मेट रट लो आपको पूरा नंबर मिल जाएगा, नहीं, बहुत क्लियरली लिखा हुआ है सीबीएसई ने कि आपका हम नंबर फॉर्मेट पे एक देंगे, आपके बॉडी ऑफ द लेटर के मैट, मैटर पर हम दो नंबर देंगे, सीक्वेंस में आप लिखेंगे तो हम आपको एक नंबर और देंगे। कोई बच्चा क्या करता है कि पहले आपको क्या प्रॉब्लम का सोल्यूशन वही लिख देता है, फिर बाद में प्रॉब्लम बताता है, तो इस पर आपका एक नंबर कट जाएगा। अब लास्ट चीज सुनिए, एक्यूरेसी पर भी एक नंबर है, स्पेलिंग, पंक्चुएशन और उसके बाद ग्रामेटिकल मिस्टेक पर आपके एक नंबर कटेंगे। यानी आप सब कुछ सही लिख कर आते हो, फिर भी अगर आपका स्पेलिंग मिस्टेक होता है, ग्रामेटिकल मिस्टेक होता है, तो आपको पांच में से चार नंबर ही मिलेंगे। यानी आपको हर एक बात का ध्यान रखना है, फॉर्मेट का, सीक्वेंस का, ग्रामेटिकल मिस्टेक का, तब जाके आपको कंप्लीटली पांच में से पांच नंबर मिलेंगे। अब आप तुम कहोगे भैया आप डरा क्यों रहे हो, देखो मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, अभी भी आपके पास टाइम है, चार दिन, तीन दिन, चार दिन का टाइम है, प्रिपेयर करके जाओ। हम पीडीएफ ऑलरेडी टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दिए हैं, वहां से जाके और प्रैक्टिस कर लो और प्रैक्टिस करके जाओ, ठीक है। चलो एक एक करके फटाफट से एग्जांपल्स देख लेते हैं। ये है आपका format of, uh, complaint letter. You are Ravi Raveena, you bought a pair of shoes from the mister shoe line, uh, इतना इतना मार्केट, इतना Lucknow. On uh, unpacking them you found to be your surprise that both of the shoes are meant for your right foot. Write a letter of complaint to the manager of the this this shoes for complaining the uh, complaint of their cost, replacement of their cost. तो आपने सबसे पहले क्या किया, यहाँ पे देखिए गैप आपको नहीं दिख रहा है, फिर भी आप ध्यान रखिएगा कि आपको एक पेज का गैप देना है। आप अपना सेंडर्स एड्रेस लिख दिया, डेट लिख दिया, रिसीवर्स एड्रेस लिख दिया, subject complaint against defective pair of shoes, बस चार पांच वर्ड्स में आपको कंप्लेंट लिखना है, ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद सर, सर करके यहाँ पे आप अपना through this letter of mine I wish to inform you that I had purchased a pair of shoes on this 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 receipt number. इतना पहले आपने अपना बताया कि क्यों आप लेटर लिख रहे हो, आप अपना इशू बता दिया। अब इशू के बाद आपको परेशानी, I therefore request you to kindly, अब इसमें आपने परेशानी भी बता दी कि the item so on unpacking the box at home I found that both of the shoes are for the right foot, यानी आपने बता दिया कि भाई इसकी वजह से ये समस्या आ रही है। और अब आप चाहते क्या है, लास्ट पैरा में आपने लिख दिया I therefore request you to kindly replace the pair of with a new one और रिफंड द मनी, ठीक है। I will be the thankful if the matter can be attended to at the earliest. अब देखिए किस प्रकार से भाव लिखा गया लास्ट में कि मैं आपका बहुत थैंकफुल होऊंगा अगर आपने इसको बहुत जल्दी से जल्दी करा दिया। फिर thanking you yours faithfully Ravi, ठीक है, yours truly Ravi, yours faithfully Ravi. तो इस तरीके से आप कंप्लेंट लेटर लिखेंगे ताकि बहुत ज्यादा उसका वर्ड खराब ना हो। चलिए इसके बाद आपका इंक्वायरी लेटर, अगर आप किसी चीज की इंक्वायरी करते हैं तो आप उसी फॉर्मेट में रहेंगे, कोई चेंजेस नहीं होंगे। जैसे मान लीजिए कि इंक्वायरी अबाउट कंडक्टेड टूर्स, यहां पर एक टूर करना है मुझे और उसके लिए मैं इंक्वायरी करना चाहता हूं एक टूर एजेंसी को। I wish to make a pilgrimage at Badrinath, Kedarnath and Haridwar with my family of 5। मैं अपने परिवार के 5 लोगों के साथ बद्रीनाथ जाना चाहता हूँ। Please let me know your terms for the conducting tours by deluxe buses of the above mentioned places. The rate should include the logging, uh, logging, boarding charges, fare per kilometre per bus. यानी मैं चाहता हूं कि आप मुझे इन सब बारे में जानकारी दें। I would like to know about the boarding and lodging facilities provided by you, the duration of the journey and halting, halting. Also let me know if any student discount is admissible, expecting an early response. ये आपने अपनी इंक्वायरी लेटर लिख दी, योर सिंसियरली। अब यहाँ पर आपने सिंसियरली यूज कर लिया रेस्पेक्ट के तरीके से, तो यहाँ पे आपका नाम लिख दिया सीवा नीचे। तो ये फॉर्मेट सेम होने वाला है और कंटेंट अलग-अलग होने जा रहा है। प्लेसिंग एंड ऑर्डर, अगर आप एक बुक की प्लेसिंग करने जा रहे हैं तो आप देखिए यहाँ पर एक टेबल आपको दिख रहा होगा, ये टेबल आपको बनाना पड़ता है। सपोज आप बुक ऑर्डर करना चाहते हैं तो किस तरीके से लिखते हैं, देखिए supply of books for the school library, बाकी ऊपर का फॉर्मेट सेम रहेगा। Through this letter wish to, uh, we wish to place a bulk order for the supply of books to our school library. The list of books with their particular is attached herewith. यानी आपको कौन-कौन सी बुक, उसके पब्लिशर कौन है और कितनी रिक्वायर्ड है, ये आपने एक टेबल बना के लिख दिया। We shall not settle the for less than 20% discount on the purchase of the books. Beside, we request you to give another 5% special discount that is usually granted to the instructor in, uh, institutional buyers. It goes with the saying that you will have to bear the mail and other expensive involved in the dispatch and delivery of the books. ये आपने अपनी रिक्वायरमेंट बता दी कि मुझे 20% प्लस 5% डिस्काउंट चाहिए। The above book must reach us in the proper condition and order not later than 25th November if our terms and conditions are acceptable you. Thanking you, yours truly, Kalpana. ये आपने बुक ऑर्डर करने के लिए एक लेटर लिख दिया एक बुक वाले, किताब वाले को, स्टोर को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका लेटर टू द एडिटर। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज, चीज है। लेटर टू द एडिटर को मैं एक बार समझा देता हूँ। बेसिकली क्या करते हैं, आपके शहर में, आपके क्षेत्र में कोई समस्या है तो आप क्या चाहते हो कि ये न्यूज़पेपर में पब्लिश हो, आप एडिटर को न्यूज़पेपर में छापने के लिए लेटर लिखते हो ताकि वो अपने न्यूज़पेपर में छापे और आपके, अ, क्षेत्र के नेता को ये बात पता चले कि भाई यहाँ पर ये समस्या है। तो आप क्या करते हो, अपना एड्रेस लिखते हो, डेट लिखते हो, सेंड, रिसीवर्स एड्रेस लिखते हो, subject littered roads a health, a health hazard. Sir, owing to the MCD employees strike, the roads in our area are littering, uh, with garbage. The garbage helps around a residential area are not present an unpleasant sight but also pose a great health hazard. This is precisely the problem in the past, uh, part of the capital which I seek to bring to the notice to the concerned authorities through the columns of your reputed newspaper. अब आपने बता दिया कि भैया हमारे क्षेत्र में गार्बेज का बहुत बड़ा इशू है। Since Rajendra Nagar is relatively new locality, there are numerous vacant plots, there are being inadvertently and inse-, insensitively used by the public to dump their garbage. The stench in the air is unbearable, not to mention the peril of an outbreak of the infectious diseases.
Absence of proper, uh, sorry, attempt to counsel the people on the importance of community hygiene are being counter, uh, argued in the absence of proper dumping sites or dustbin, vacant spots are their only option. यानी आप अपनी समस्याएं बता रहे हो और उसके अकॉर्डिंगली क्या-क्या दिक्कतें आ रही है आप ये बता रहे हो। उसके बाद आप सॉल्यूशन भी बता रहे हो कि आप यहाँ पर एक बॉक्स रखा जाए ताकि हम उसमें गार्बेज फेंक सके, ताकि कोई समस्या ना आ पाए। और इन सब सारी चीजों को लिखने के बाद आप लिख रहे हो I hope this letter to the mind will always waken up the concerned authorities who in turn will take necessary action at the earliest to the protect their resident from the any epidemic. Thanking you, your sincerely, Mickey. ठीक है, तो आपको समझ में आ गया लेटर टू द एडिटर में भी कोई समस्या आपको नहीं आएगी। ठीक, क्लियर भाई सभी लोगों को? चलो, तो ये रहा आपका लेटर टू द एडिटर का फॉर्मेट। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो हम अब नेक्स्ट अपने टॉपिक पर बढ़ने जा रहे हैं, analytical paragraph. ये बहुत आसान होने जा रहा है, इसमें आपको कोई समस्या नहीं आएगी। इसका फॉर्मेट समझा देता हूं, इसका क्वेश्चन कैसे आएगा वो समझा देता हूं। बेसिकली आपको एक इशू दिया जाएगा और उसके बारे में आपको केवल एक पैरा में आपको लिखना है। ध्यान रखिएगा कितने पैरा में, एक पैराग्राफ, इससे ज्यादा एक भी पैराग्राफ आपका नहीं होना चाहिए। किसी बॉक्स की जरूरत नहीं है, केवल आपको टॉपिक डालना है। क्या करना है, ऐसे आपने डाला टॉपिक और यहां से लिखना शुरू किया, लिखना शुरू किया और आप एक पैरा में जितने वर्ड्स में कहा गया है उतने में आपको फिनिश करना है। ठीक है, कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। कैसे लिखते हैं, इंट्रोडक्शन में आपको इंट्रोड्यूस द थीसिस, बॉडी में आपको लिखते हैं elaborate your analysis according to the data और informed given in the question, conclusion आपको करना है conclude your analysis at the end. जब भी आप बॉडी ऑफ analytical paragraph लिखते हैं, टॉपिक लिखने के बाद बेसिकली उसमें तीन, तीन चीज का कंटेंट होगा। जैसे आप बॉडी ऑफ द लेटर लिख रहे थे, सबसे पहले आप इंट्रोड्यूस करेंगे, इंट्रोड्यूस करने के बाद एलाबोरेट करेंगे जो डेटा आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, क्योंकि आपको analytical paragraph ऐसे टॉपिक पे नहीं लिखने के लिए दिया जाएगा, आपको एक डेटा दिया जाएगा, डेटा के अकॉर्डिंगली आपको उस चीज को लिखना होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो आपको उसको एलेबोरेट करना है और फिर कंक्लूजन, उस डेटा को पढ़ने के बाद आप क्या कंक्लूड करते हैं उसको लिखना होता है। Summarise the information by selecting the main feature, इसमें कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। Make relevant comparison if needed, organise the paragraph logically. Logically कहने का यही तात्पर्य है कि आपको इसी तीन सीक्वेंस में चलना है। Do not use first person pronouns in your paragraph, avoid using superfluous words, make sure you double check your, uh, composition. This is a statement that disclaimer what is you, what you believe and what you intend to prove. ठीक है, अब एक बात सुनिए, यहां पर आपको कहा जाएगा 120 वर्ड में लिखने के लिए, यहां पर लिखा हुआ है कि एम फॉर 160 टू 190 वर्ड। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 120 कह रहा है तो आप 200 वर्ड में लिखिए या 160 वर्ड में लिखिए। जब भी आप लिखिए 12 लाइन से ज्यादा लिखिए, ताकि एग्जामिनर को ये ना लगे कि बच्चे को आ ही नहीं रहा था और बच्चा जल्दी जल्दी खत्म करना चाह रहा था। तो आप कोशिश करिए कि 13 से 14 लाइन में करिए कंप्लीट, 135, 140, 145, 150 वर्ड्स में लिखने की कोशिश करिएगा एक पैरा में। ठीक है, अब देखिए आपको इसमें मार्किंग कैसे मिलती है? तीन नंबर आपको कंटेंट के लिए मिलता है, दो marks for expression, one marks for the grammatical accuracy, appropriate words and spelling, and one marks for the cohesion via connecting ideas, logical progression and coherence through relevance और ideas and style. अब आप कुछ अपना भी उसमें अगर डालते हैं जो एग्जामिनर को पढ़ते वक्त ये लगता है कि हाँ बच्चा अपना भी कुछ थीसिस डाल रहा है, अपना भी कुछ उसमें सॉल्यूशन डाल रहा है, तो वो एक नंबर आपको वहां से मिलेगा, एक नंबर आपके ग्रामेटिकल मिस्टेक पर मिलेगा, मतलब कटेगा, और तीन नंबर आपको अपने कंटेंट पर मिलेगा जो आप डेटा का यूज करके लिख रहे हो। अब जैसे cbse के सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन दिया गया था, Teasering of class 10th is contesting for the post of the junior school captain in the upcoming student council election. Given below is her character traits graphics shared in the public domain by the school counselor for the awareness of the student voter at school. अब यहाँ पर कुछ डेटा लिखा हुआ है, उसके बाद लिखा हुआ है all, all teasing peers have been asked to write a paragraph about 120 words analyzing these traits to either support or oppose her candidate candidature as one of her peers. Write this and analytical paragraph by selecting some of the traits that support your analysis. अब देखिए यहां पर आपसे कहा गया है कि या तो सपोर्ट में लिखिए या तो आप अपोज में लिखिए, तो किसी एक पर आपको लिखना है, ठीक है, दोनों पे नहीं लिखना है। तो analyzing these to either support और अपोज। अब देखिए या तो आप सपोर्ट पे लिखिए एक पैराग्राफ, या तो आप अपोज करते हुए लिखिए। तो कई सारे बच्चों के मन में आएगा भैया supporting the accepting the proposal, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है टॉपिक, और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है रिजेक्टिंग analytical paragraph या रिजेक्टिंग द प्रपोजल। तो इस टॉपिक को आपको इस तरीके से तेरह चौदह वर्ड्स, तेरह चौदह लाइन में लिखना है। A thorough analysis of the internally provided, uh, by the tour organizing vendor reveals that the tour proposal should be accepted. It is a well planned and includes an array of the educational activities for the students. The inclusion of visit to Bhawartal Garden, Vaijanath, uh, Dhuandhar Falls, Marble Rocks Cable Car Tour and Rani Durgavati Museum offers an opportunity for the students to learn about the nature, history and art. अब एक बात मेरी सुनिए, आप यहाँ पर देख रहे होंगे जहां पे ये चीज एंड हो रहा है वो एक सीक्वेंस में है, इधर साइड एक सीक्वेंस में है, वर्ड्स के बीच में एक सेम प्रॉपर गैप है। तो यही आपको भी ध्यान रखना है कि इस तरीके की कोई गलती ना हो। पैराग्राफ आपका एक में रहना चाहिए और सब कुछ एक तरीके से लगना चाहिए, ये नहीं कि इधर ज्यादा ज्यादा गैप है, लाइन बढ़ाने के लिए आप ये सब काम कर रहे हैं। तो ये काम आई आई होप आपको ये टॉपिक भी समझ में आ गया। analytical paragraph और आसान है, आपको टॉपिक डालना है और उसके बारे में एक पैराग्राफ में लिख देना है। स्टार्टिंग क्या रहेगा, इंट्रोडक्शन, फिर इलोबरेट करोगे इसको, इलोबरेट करने के बाद अपने अकॉर्डिंगली आप कंक्लूजन डालोगे, कुछ अपना भी उसमें चीज, अ, इंक्लूड करोगे ताकि एग्जामिनर को पढ़ते वक्त समझ में आए कि हाँ बच्चे ने अपने भी कुछ सोच विचार को इसमें इंक्लूड किया है। ठीक है, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स का ज्यादा ध्यान रखना है कि कोई ज्यादा ग्रामेटिकल मिस्टेक ना हो। स्पेलिंग मिस्टेक पर भी ध्यान देना है, थोड़ी वोकेबुलरी आपको अच्छी अच्छी यूज करनी है, वर्ड्स अच्छे अच्छे यूज करने हैं ताकि एग्जामिनर को पढ़ते वक्त बेसिकली आप देखो एग्जामिनर के माइंड से आपको खेलना है।
आपको बता दिया है कि नंबर कहाँ कहाँ कटेंगे, प्रॉपर आपको समझा दिया। आई होप आपको ये सेक्शन अच्छे से समझ में आ गया होगा, दोनों टॉपिक अच्छे से समझ में आ गए होंगे। टेलीग्राम पर जाइए, इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, साथ ही साथ प्रैक्टिस करने के लिए और पीडीएफ मैंने डाल रखी है, वो आपको हेल्प करेगी एग्जाम में। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। और एग्जाम कल है, परसों है, चाहे जब है, अच्छा करके आइएगा। जय हिंद।